हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel foodship. जैसा कि आप देख रहे हैं, आज मैं बना रही हूं chocolate cake. केक बनाने की एकदम परफेक्ट वीडियो आप देख रहे हैं। कुछ टिप्स और ट्रिक्स मैंने इसमें बताए हैं, अगर आप उसे फॉलो करते हैं तो आप जब भी केक बनाएंगे एकदम Soft मॉइस्ट केक बनकर तैयार होगा। तो आइए बनाते हैं chocolate cake बहुत ही Simple तरीके से। वीडियो आपको अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो आइए बनाते हैं chocolate cake बहुत ही Simple तरीके से। chocolate cake बनाने के लिए मैं इस तरीके से कढ़ाई यानी पैन का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें मैंने एक वायर रैक रखा है और थोड़ा सा नमक डाल दिया है। इस नमक को मैं बार-बार यूज करती हूँ चॉकलेट इस तरीके से केक वगैरह बनाने के लिए। तो बस इसे कवर करें और धीमी आंच पर इसे ढककर हम छोड़ देंगे 10-15 मिनट के लिए। अब केक टिन तैयार कर लेते हैं। तो इस तरीके से स्क्वायर केक टिन लिया है मैंने। आप कोई भी बर्तन इस्तेमाल कर सकते हैं, बस ये ध्यान रखें कि जब उसमें हम केक का बैटर डालें तो वो बर्तन जो है आधा ही भरा हो, पूरा ना भरा हो। तो इस तरीके से मैंने थोड़ा सा Oil लगा लिया है। आप Oil या Butter कुछ भी लगा सकते हैं। Butter पेपर लगा रही हूँ। अगर Butter पेपर नहीं है तो आप थोड़ा सा मैदा डस्ट कर सकते हैं और जो एक्स्ट्रा मैदा हो उसे आप निकाल दें। हल्का सा Oil इस Butter के Butter पेपर के ऊपर भी लगा देंगे। बस ये केक टिन बनकर तैयार हो चुका है। अब केक का बैटर तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैं ले रही हूँ आधा कप दही। इसी के साथ मैं इस्तेमाल कर रही हूँ one fourth cup refined oil. Oil आपको ऐसा लेना है कि इसमें किसी भी तरीके का स्मेल नहीं होना चाहिए। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच और इसी के साथ वन फोर्थ छोटा चम्मच Baking powder. जितना मैंने लिखा है उतना ही आप इसमें इस्तेमाल करें। वन फोर्थ छोटा चम्मच Baking soda यानी कि मीठा सोडा डाल दें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। आप देखेंगे जब आप इसे मिक्स कर रहे हैं ना इस तरीके से तो ये बहुत ही फ्लफ़ी और लाइट हो जाएगा। थोड़ी देर आप मिक्स करते रहें इसी तरीके से जब तक कि ये एकदम लाइट नहीं हो जाता है। बस अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक कप पाउडर किया हुआ चीनी। चीनी को आप ग्राइंडर में डालकर पीस लें। आप चीनी की मात्रा थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसे छान कर नहीं डाला है, ये पिसी हुई चीनी है। इसे आप मिक्स करेंगे तो अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। आप चाहें तो इसे छान कर भी डाल सकते हैं। बस अच्छी तरह मैंने मिक्स कर लिया है। अब एक इस तरीके से छलनी रखें और इसमें डाल दें दो कप मैदा। ये जो मेजरिंग कप है ये 250 ml का है, तो इससे मैंने दो कप मैदा ले लिया है। दो चुटकी इसमें नमक डाल दें। अब इसे अच्छी तरह छान लें।
जैसा कि मैंने बताया, आप चीनी को भी छान के डाल सकते हैं, लेकिन मैंने अभी इसे पीसा था तो इसे छानने की ज़रूरत नहीं थी। अब इसे मिक्स कर लेते हैं। मैं बना रही हूँ chocolate cake, तो इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच Cocoa powder. तो अब इसमें Cocoa powder ऐड कर देते हैं। इसी के साथ इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालेंगे। दूध हमें इतना डालना है जिससे कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है एकदम ठीक रहे। बहुत ज़्यादा हमने इसे गीला नहीं करना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालें, एक बार में बहुत ज़्यादा नहीं डालें। देखिए अभी भी ये थोड़ा सा टाइट लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा दूध और डाल देते हैं और थोड़ा सा इसमें एक छोटा चम्मच वनीला एसेंस डाल देते हैं। बस अब अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। इसकी जो कंसिस्टेंसी है, जैसा कि मैंने वीडियो में दिखाया है, ऐसे ही रखनी है। अगर आप इसे ज़्यादा गीला कर देते हैं तो इसे बेक करने में ज़्यादा समय लगेगा और केक भी अच्छा नहीं बनेगा। तो मैं आपको इस तरीके से दिखा रही हूँ। बस इसकी कंसिस्टेंसी जो है ऐसे ही रखनी है। अब केक बैटर को हम ये जो केक टिन तैयार किए थे उसमें डाल देंगे। एक बार इसे अच्छी तरह टैप कर लें। बस अब इसे तैयार किए हुए पैन में रख देंगे। अब इसे कवर करें और लो से मीडियम फ्लेम के बीच में 30-40 मिनट के लिए छोड़ देंगे ढककर। उससे पहले हमने इसे खोल कर नहीं देखना है। मैं आपको फ्लेम भी दिखा रही हूँ, इसी फ्लेम पर मैंने केक को बेक किया है। 40 मिनट बाद मैंने चेक किया था, केक नहीं पका हुआ था, तो मैंने इसे पूरे सत्तर मिनट यानी कि एक घंटा दस मिनट लग गया आज इसे बेक होने में। आप देख सकते हैं केक जो है बहुत ही अच्छी तरह बेक हो चुका है। एक दो जगह इस तरीके से चेक कर लें। वैसे एक जगह से ही डालने से ना पता चल जाता है कि केक बेक हुआ है कि नहीं। अब इसे थोड़ी देर के लिए हम पाँच दस मिनट के लिए इसी केक टिन में रहने देंगे। पाँच दस मिनट बाद इसे हम केक टिन से निकाल लेंगे। आप देख रहे हैं बहुत ही आसानी से ये केक जो है बाहर आ चुका है। चाकू से इसके साइड्स को भी ना क्लियर करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। ठंडा हो जाने दें। ठंडा हो जाने के बाद आप चाहें तो इसे Simple इसी तरीके से कट करके सर्व करें या आप इसके ऊपर चॉकलेट इस तरीके से कद्दूकस कर सकते हैं। तो घर में चॉकलेट पड़ा हुआ है तो आप इस तरीके से डाल दें या आप चॉकलेट को मेल्ट करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपको अच्छा लगे वैसे आप इसे गार्निश कर सकते हैं। मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। बहुत ही सॉफ्ट और मॉइस्ट केक ये बनकर तैयार हुआ है।
और यकीन मानिए, दही के साथ मेरा एक्सपीरियंस इतना अच्छा रहा इस केक को बनाने का कि आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। बहुत ही लाजवाब ये बनकर तैयार हुआ है। देखिए, एकदम सॉफ्ट ये केक बनकर तैयार हुआ है। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और हाँ, अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.